हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लाए हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट आज के न्यूज़पेपर में आई है उन सारी अपडेट को हम लोग एक एक करके देखने वाले हैं। तो जो भी साथी, जो भी व्यूअर्स हमारे चैनल पर नए हैं या पुराने और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे आप सभी लोगों को सारी रियल और ऑथेंटिक अपडेट मिलती रहे। तो आज के न्यूज़पेपर में कई सारी अपडेट हैं। यूपी ट्रिपल एस लेखपाल को लेकर के जितनी भी धांधली है उसका रिकॉर्ड टूट चुका है। कल भी जो है गिरफ्तारी हुई है, उन सभी के बारे में अपडेट है। यूपी बीएड काउंसलिंग को लेकर के सूचना है और भी यहाँ पर है यूपी में राशन बंद हो गया है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को।
चलिए गए तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आज हम बात करने वाले हैं यूपी ट्रिपल एस सी पेट की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु पब्लिकेशन की है। आप यहाँ पर देख सकते हैं यूपी ट्रिपल एस सी पेट समूह गा की संपूर्ण Guide है ये, जिसमें आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग हर एक चीज़ मिल जाएगी। और बाईस से ज़्यादा यहाँ पर बहुविकल्पीय जो है महत्वपूर्ण प्रश्न है। दो सॉल्व पेपर जो कि आपकी चौबीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को जो पेपर हुआ था उसके पहले और द्वितीय पाली में आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल जो है ये आपका सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है इसको डिजाइन किया गया है। ये बुक आपको मार्केट में भी मिल जाएगी, बुक स्टोर पर भी मिल जाएगी। नीचे मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ से भी आप इसको जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं Practice Set भी बेहतरीन तरीके का है और जो दोनों Practice Set हैं इसका जो है आपको एक्सप्लेनेशन भी सही से मिल जाएगा। साथ ही साथ आपको यहाँ पर स्क्रीन पर जो है दो बुक और दिख रही हैं, इन दोनों बुक को आप जो है मार्केट भी आप परचेज कर सकते हैं। ये भी जो है चक्षु पब्लिकेशन की है, बेस्ट बुक है, तो आप जाकर इनको ले लीजिए।
को सबसे पहले हम बात करते हैं यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल की परीक्षा को लेकर। कल जो है यहाँ पर एक चीज़ और एक खुलासा हुआ है कि नकल रैकेट से जुड़ा एक और आरोपी जो है गिरफ्तार हुआ है। इसको पहले हम देख लेते हैं। यहाँ लिखा है कि करेली के चेतना इंटर कॉलेज की प्रिंसिपल का बेटा नैनी से पकड़ा गया है। बुधवार को पकड़े गए आठों आरोपियों को जो है जेल भेजा गया है। एसटीएफ ने बृहस्पतिवार को नैनी जेल के पास से नकल रैकेट से जुड़े एक और आरोपी कसान को गिरफ्तार कर लिया है। चेतना गर्ल्स इंटर कॉलेज की प्रिंसिपल का बेटा कसान इस मामले में पहले से ही नामजद था, उसकी खोजबीन की जा रही थी। उधर बुधवार को पकड़े गए आठों आरोपियों को जो है जेल भेज दिया गया है। कसान नैनी जेल में किसी से आ, मिलने गया था। इस बात की भनक मिलते ही एसटीएफ ने टीम ने वहां घेरेबंदी की और उसे पकड़ लिया। उसे नैनी थाने में दाखिल किया गया है। लेखपाल भर्ती परीक्षा में चेतना गर्ल्स इंटर कॉलेज करेली में एक महिला अभ्यर्थी सॉल्व पेपर के साथ पकड़ी गई थी। अन्य अभ्यर्थियों ने इसे लेकर काफी हंगामा किया था। बाद में स्टेटिंग मजिस्ट्रेट की एफआईआर पर प्रधानाचार्य शबनम, उनके बड़े बेटे कॉलेज प्रबंधक सबान साबान अहमद कर्मचारी, यानी कुल मिलाकर यहाँ पर बहुत सारे लोग जो है गिरफ्तार किए जा चुके हैं। और धांधली, जैसे कि आप लोगों ने अभी कुछ दिन पहले देखा था यूपीएसआई की जब परीक्षा हुई थी तब भी बिल्कुल ऐसे ही चीज़ें आ रही थी कि डेली का डेली जो है एसटीएफ किसी ना किसी को पकड़ रही थी। और एक समय ऐसा आया था कि जिसमें दो सौ का भी आंकड़ा जो है पार हो गया था, दो सौ से ज़्यादा लोग जो है पकड़े गए, गिरफ्तार हुए, और लेकिन उस परीक्षा को जो है रद्द नहीं किया गया था। और आपने बाद में देखा जब उसका कट ऑफ जारी हुआ तो सभी लोगों के होश उड़ गए। समझ में आ गई बात। इसी को लेकर के जो यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल भर्ती की परीक्षा जिन छात्रों ने दिया है अब वो छात्र सीधा मांग कर रहे हैं कि हमें अब कुछ नहीं चाहिए, अब आप इस परीक्षा को रद्द कराइए और परीक्षा को आप फिर से करवाइए, क्योंकि ऐसा ना हो कि ये भर्ती आगे प्रक्रिया चले और जब इसका कट ऑफ आए, लेखपाल का रिजल्ट आए तो इतनी हाई कट ऑफ चली जाए और एक बार जब रिजल्ट आ जाता है तो कोई चीज़ हो नहीं पाती, जैसे आपने यूपीएसआई में देखा है। तो इसलिए अब जो छात्र हैं वो मांग कर रहे हैं कि अब जो है इस परीक्षा को जो है टाल दिया जाए। आपने देखा भी होगा यहाँ पर एक और अपडेट है, पहले इसको हम देख लेते हैं। यहाँ लिखा है कि नकल के खेल में मनी लॉन्ड्रिंग की भी जांच, लेखपाल भर्ती में नकल कराने का हुआ था लाखों का लेन देन। लेखपाल भर्ती परीक्षा में नकल कराने के आरोप में गिरफ्तार हुए चार स्कूल प्रबंधकों समेत आठ आरोपियों को गुरुवार को जेल भेज दिया गया है। फरार अन्य आरोपियों की तलाश में एसटीएफ की दो टीमें गुरुवार को भी छापेमारी करती रहीं। एसटीएफ ने चेतना गर्ल्स इंटर कॉलेज करेली के प्रिंसिपल के फरार बेटे कसान को भी पकड़ लिया है। कसान करेली में दर्ज मुकदमे में वांछित था ही, नैनी थाने में दर्ज मुकदमे में भी उसका नाम है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए कि पूरा है लाखों का खेल चल रहा था, लोग पकड़े जा रहे हैं। और कल के न्यूज़पेपर में आपने ये देखा ही होगा, चेतना इसमें जो है चार प्रबंधक पकड़े गए, टोटल आठ लोग पकड़े गए। तो अब जो छात्र हैं वो यही कह रहे हैं कि अब हमें कुछ नहीं सुनना है, अब परीक्षा को रद्द कराई जाए, क्योंकि जब भाई सीधा पूरा का पूरा प्रबंधक मिला हुआ है, पूरे कॉलेज में कम से कम बीस बीस लोगों को लोग यहाँ पर ठेका लिए घूम रहे हैं। आप यहाँ पर देख लीजिए एक प्रबंधक के जिम्मे इतने सारे छात्र थे, तो आप समझ सकते हो कितने छात्रों को जो है करवा जाएगा। अगर पेपर मिल गया भाई तो आप कितना भी पढ़ के जाओ, कितना भी आप पढ़ के चले जाओ भाई, जो पेपर जिसको मिला है, जो आंसर की जो है एकदम से आपने देखा होगा ऋतु वाला जो आपने पेपर देखा था उसकी आंसर शीट हंड्रेड परसेंट सही थी आंसर शीट। ऐसे में लोग पूरा का पूरा करके आएंगे, आप कितना भी पढ़ के जाओ कोई मतलब नहीं बनता है उसका, ठीक है। तो ये चीजें यहाँ पर सामने आ रही है। तो अब लोग जो है मांग कर रहे हैं कि लेखपाल की परीक्षा रद्द होनी चाहिए। आपकी क्या राय है आप कमेंट में जरूर बताएं। पेपर रद्द होना चाहिए या जो लोग हैं उनको फिलहाल जो इनमें शामिल हैं उनको तो हंड्रेड परसेंट पकड़ा जाना चाहिए, नहीं तो फिर वो अगली भर्ती में भी जो है ऐसे ही जाते रहेंगे और लोगों का जो भविष्य है वो खराब करते रहेंगे। चलिए अगली जो यहाँ पर अपडेट है वो बीएड काउंसलिंग को लेकर के है। आप सभी लोगों के मन में सवाल होगा कि बीएड की काउंसलिंग कब से होगी, तो यहाँ पर जो एक अपडेट है उसके माध्यम से मैं आपको बता दूं, आपकी जो काउंसलिंग है वो पंद्रह से बीस सितंबर के आसपास होगी, जो सूचना यहाँ मिल रही है, क्योंकि पच्चीस अगस्त तक जो पेपर है यहाँ पर एमजेपीआरयू का चल रहा था और पच्चीस अगस्त यानी कल जो है उसका पेपर खत्म हो चुका है और अब जो है कम से कम पंद्रह से बीस दिन लगेगा उसके रिजल्ट को आने में। जब तक रिजल्ट नहीं आ जाएगा तब तक जो है आपकी काउंसलिंग नहीं होगी। तो अगर बहुत जल्दी करेगा तो भी बीस दिन लग जाएगा और आप मान के चलिए कि कम से कम पंद्रह से बीस सितंबर के बीच में आपकी बीएड की काउंसलिंग शुरू हो जाएगी। इसलिए आप लोग डॉक्यूमेंट्स वगैरह तैयार रखें, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जैसे ही मुझे सूचना मिलेगी आप सभी लोगों को मैं अपने चैनल के माध्यम से सूचित कर दूंगा। इसलिए मैं बार बार बोलता हूं कि आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी चैनल पर आपको सही और ऑथेंटिक अपडेट मिलेगी। चलिए अगली अपडेट के बारे में बात करते हैं। तो ये एक बड़ी अपडेट है यूपी वालों के लिए। यहाँ पर आया है कि यूपी अब नहीं देगा फ्री राशन, प्रदेश सरकार द्वारा आवंटित राशन के लिए करना होगा भुगतान, लेकिन केंद्र जो है मुफ्त राशन देता रहेगा। अब मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आपने देखा होगा कि पहले जो है आप लोगों को कुछ पैसे देकर आप लोगों को यहाँ पर मिलता था, यानी कि दो रुपये में गेहूं मिलता था पहले और तीन रुपये में चावल मिलता था।
अब आपको जो है यहाँ पर राशन लेने के लिए दो रुपये गेहूँ का और तीन रुपये चावल का देना होगा। जैसे हालाँकि केंद्र यहाँ पर फ्री राशन अभी देती रहेगी, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जो है आपकी यूपी में महीने में दो बार फ्री राशन मिलता था, एक जो है स्टेट देती थी और एक जो है सेंट्रल देती थी। स्टेट वाला बंद हो चुका है, इसके लिए आपको दो रुपये गेहूँ और तीन रुपये चावल देना होगा, लेकिन सेंट्रल का जो एक मिलता था वो आपको फ्री मिलता रहेगा। इसको लेकर के यहाँ पर अपडेट आ गई कि विधानसभा चुनाव में भाजपा के लिए गेम चेंजर बनी मुफ्त राशन वितरण योजना में धीरे धीरे कटौती की जा रही। प्रदेश सरकार अब अपने कोटे से कार्डधारकों को मुफ्त राशन नहीं देगी, इसके लिए पहले की तरह भुगतान करना होगा। जुलाई माह का राशन वितरण पच्चीस से इकतीस अगस्त के बीच किया जाएगा, जिसके तहत लाभार्थियों को गेहूँ के लिए दो रुपये व चावल के लिए तीन रुपये प्रति किलो की दर से भुगतान करना होगा। हालाँकि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत राशन फ्री में ही बंटता रहेगा। इस योजना का विस्तार सितंबर 2022 के लिए किया गया था। प्रदेश में एक माह में दो बार मुफ्त राशन बंट रहा था, एक राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत प्रदेश सरकार द्वारा, तो दूसरा प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत। केंद्र की योजना कोरोना महामारी के दौरान शुरू हुई थी, जो पिछले साल नवंबर तक चली चलाई जानी थी। इस बीच नवंबर में ही सीएम योगी ने विधानसभा चुनाव से पहले अयोध्या में ऐलान कर दिया कि प्रदेश सरकार भी कार्ड धारक को मुफ्त राशन देगी। तो कुल मिलाकर यहाँ पर आप देख सकते हैं अब जो है राज्य सरकार नहीं देगी, हालाँकि केंद्र वाली जो चीजें हैं वो बढ़ती रहेंगी। तो एक बड़ी अपडेट है और इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो अगर आपको पढ़ना है, नहीं तो आज के न्यूज़पेपर में सारी चीजें दी हुई हैं। अगली जो अपडेट है वह है उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग के बाहर किया प्रदर्शन। असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती में धांधली का आरोप लगाते हुए गुरुवार को कई प्रतियोगी छात्रों ने उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग के बाहर प्रदर्शन किया है। उसके बाद मुख्यमंत्री को संबोधित ज्ञापन सचिव को सौंपा है। सुनील मौर्य ने आरोप लगाया कि विज्ञापन संख्या 50 के तहत हुई भर्ती परीक्षा के परिणाम में व्यापक स्तर पर धांधली की गई है। कुछ विषयों में कई अभ्यर्थियों को 100 प्रतिशत नंबर मिले हैं, जो परीक्षा में स्वाभाविक नहीं है। राजनीति विज्ञान में टॉपर्स के पंचानवे में से बानवे प्रतिशत सही हैं। इनकी कॉपी की जाँच होनी चाहिए। प्रदर्शन करने वालों में प्रदीप कुमार, सौरभ सिंह, अश्विनी मिश्रा आदि शामिल थे। तो कुल मिलाकर कोई भी भर्ती यहाँ पर यूपी में होती है उसको लेकर के धांधली के आरोप और धांधली सारी चीजें जो है यहाँ पर होती रहती हैं। यहाँ पर लोगों ने ये बात रखी है कि कुछ लोगों को 100% नंबर मिल चुके हैं, मतलब पूरे के पूरे नंबर जो कि किसी भी कंपटीशन में संभव नहीं है, उनकी जाँच करनी चाहिए। उसको लेकर के जो है यहाँ पर छात्रों ने यहाँ पर उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग में प्रदर्शन किया और मांग किया कि उन लोगों की कॉपी फिर से जांची जाए। अगली अपडेट है यूपीपीएससी से कि यूपीपीएससी में 30 पदों पर साक्षात्कार एक तारीख से होगा। सीधी भर्ती से पाँच विभागों में 30 पदों पर होने वाली नियुक्ति के लिए उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यूपीपीएससी में एक और दो सितंबर को साक्षात्कार होगा। इसके लिए आयोग ने बुलावा पत्र, कॉल लेटर, एडमिट कार्ड जारी कर दिया, जिसे आयोग की वेबसाइट से अभ्यर्थी डाउनलोड कर सकते हैं। उप सचिव पुष्कर श्रीवास्तव के मुताबिक उच्च शिक्षा विभाग में असिस्टेंट प्रोफेसर इतिहास के छह पदों के लिए साक्षात्कार एक सितंबर से होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यूपीपीएससी में जो तीस पदों के लिए यहाँ पर भर्ती निकाली गई थी उसका जो यहाँ पर साक्षात्कार है, इंटरव्यू है, वो एक तारीख से होगा। तो ये एक बड़ी अपडेट निकल कर आई, तो जो भी छात्र हैं वो लोग अपना जो है इसको देख सकते हैं। अगली अपडेट की अगर हम बात करते हैं जो कि यहाँ पर यूजी नीट को लेकर के है। मेडिकल प्रवेश परीक्षा के नतीजे जो है वो सात सितंबर तक घोषित किए जाएंगे। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए ने अधिकारियों के बृहस्पतिवार को यह जानकारी दी है। एक वर्ष नीट में रिकॉर्ड अट्ठारह लाख बहत्तर हजार आवेदन आए, इनमें से पंचानवे फीसदी अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हुए। तीस अगस्त तक एनटीए नीट की उत्तर कुंजी और ओएमआर आंसर शीट जारी के स्कैन कॉपी वेबसाइट पर अपलोड कर देगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नीट यूजी के जो नतीजे हैं अब वो सात सितंबर तक जारी हो जाएंगे। तो फिलहाल आज की मॉर्निंग अपडेट में इतनी सारी अपडेट थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल पर अगर आप नए हैं तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद।